Hi everyone, welcome to Civils Maestro. I hope you all are doing well. आज का bi-weekly current affair analysis start करते हैं। पहली न्यूज़ आइटम कॉर्डाइट के बारे में। कॉर्डाइट एक प्रोपेलेंट है, ये एक स्मोकलेस काइंड ऑफ प्रोपेलेंट है जिसको गन्स वगैरह में यूज़ किया जाता है। कॉर्डाइट बेसिकली एक ऐसा फ्यूल की तरह काम करता है जिससे बिल्कुल भी धुआँ या बिल्कुल भी किसी तरीके का स्मोक नहीं होता है। एक्चुअली पहले क्या होता था कि गन पाउडर यूज़ किया जाता था, लेकिन गन पाउडर से काफ़ी स्मोक प्रोड्यूस होता था। सो 1889 में ब्रिटिशर्स ने एक नया आविष्कार किया और कॉर्डाइट बनाया। ये कॉर्डाइट जो था ये मिलिट्री प्रोपेलेंट की तरह काम तो करेगा, गन में यूज़ होगा, लेकिन कोई भी स्मोक प्रोड्यूस नहीं करेगा। सो, इसके चलते एक फैक्ट्री इंडिया में एस्टैब्लिश इसकी की गई और ये फैक्ट्री जो थी अरकवांडू नीलगिरीज में है, ये तमिलनाडु स्टेट में फॉल करता है ये एरिया। सो, इसके हिली एरियाज़ में ये फैक्ट्री लगाई गई थी। अब इस फैक्ट्री का, इस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का कॉर्डाइट जो सेक्शन है उसमें अभी ब्लास्ट हुआ है, उसमें अभी एक्सप्लोजन हुआ है। अब बेसिकली ये इंपॉर्टेंट हो गया है कि ये कॉर्डाइट है क्या। कॉर्डाइट एक डबल बेस है जिसमें डबल एल्कली बेस यूज़ किया जाता है इस फ्यूल में, नाइट्रोसेलुलोस और नाइट्रोग्लिसरीन यूज़ किया जाता है। और ये जो नाइट्रोग्लिसरीन होता है इसकी जिलेटिनाइजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इन दोनों बेसिस के अलावा एक स्टेबलाइजिंग एजेंट यानी कि पेट्रोलियम जेली भी इसमें यूज़ की जाती है। अब इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज होती क्या है? इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हमारी कंट्री का ओल्डेस्ट इंडस्ट्रियल सेटअप है जो मेनली इंडस्ट्रियल लेवल पे मैन्युफैक्चर करता है हमारी कंट्री के लिए डिफेंस हार्डवेयर्स को। मतलब जैसे स्मॉल स्केल की जो गन्स होती हैं, स्मॉल स्केल की आर्म और एम्यूनेशन होती है, उसको प्रोड्यूस करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। और ये फैक्ट्री जो होती है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, ये डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन के अंडर फॉल करती है और department of defence production ministry of defence के अंडर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर फॉल करता है। Ordnance factory seven public sector undertakings में डिवाइडेड है और इन सेवन अंडरटेकिंग में, इन सेवन पी एस यूज़ में अलग अलग फोर्टी वन यूनिट्स हैं हमारी कंट्री में। और बेसिकली ये बनाया डिपार्टमेंट इसलिए गया है, ये फैक्ट्रीज इसलिए बनाई गई हैं ताकि इंडिया डिफेंस इक्विपमेंट्स के मामले में स्मॉल स्केल पे एटलीस्ट सेल्फ रिलायंस हो जाए, सेल्फ सफिशिएंट हो जाए। अब कॉर्डाइट फैक्ट्री जो है अरकवांडू में, ये हिली रीजन में है, नीलगिरीज के तमिलनाडु में, और इसको उन्नीस सौ चार में बनाया गया था। और ये पहला स्मोकलेस प्रोपेलेंट है जो हमारी, जो बनाया गया था, पहली कैटेगरी थी स्मोकलेस प्रोपेलेंट्स में। और इसमें नाइट्रोग्लिसरीन, नाइट्रोसेलुलोस यूज़ होता है स्मॉल स्केल एम्यूनेशन बनाने के लिए, और साथ में एक पेट्रोलियम जेली स्टेबलाइजर तो होता ही है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है धनुषकोडी के बारे में। देखिए श्रीलंका में कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, इकोनॉमिक क्राइसिस आ चुका है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो श्रीलंकन पीपल हैं वो इंडिया में माइग्रेट कर रहे हैं। सो, अभी एक फैमिली कोलिंची डिस्ट्रिक्ट श्रीलंका से माइग्रेट करके इंडिया में आई थी, इंडिया के जो धनुषकोडी नाम के एक जगह पे आई थी। धनुषकोडी का बेसिकली मतलब है एंड ऑफ द बो। तो ये एक रामा की जो लॉर्ड राम है उनकी लीजेंड और रामायण से अटैच्ड एक, एक थ्योरी है। और ये सदर्न मोस्ट टिप है। पंबन आइलैंड जो है इंडिया का, उसका सदर्न मोस्ट हिस्सा जो है उसको धनुषकोडी बोला जाता है। ये स्मॉलेस्ट टाउन है और इसकी जो लेंथ है सिर्फ फिफ्टी यार्ड्स तक इसकी लेंथ है टोटल। और धनुषकोडी जो है इसको ये श्रीलंका के काफ़ी क्लोज है और इंडिया और इसके बीच में सिर्फ अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है। ये धनुषकोडी टाउन जो है इसके एक साइड पे बे ऑफ बंगाल है और इंडियन ओशन है। और इसके अलावा इस धनुषकोडी के नाम के इस जगह को घोस्ट टाउन बोला जाता है, क्योंकि एक्चुअली क्या हुआ था 1964 में रामेश्वरम में एक साइक्लोन आया था बहुत ज़्यादा बड़े लेवल का। उस साइक्लोन के बाद से ये टेम्पल, ये जो एरिया है, ये जो आइलैंड है, ये कम्प्लीटली ख़राब हो गया था। लेकिन इसमें कुछ सिर्फ एक जैसे कोथंडरामा स्वामी टेम्पल है वो सिर्फ रहा था, उसके अलावा ऑलमोस्ट सारा एरिया जो है वो रूइंस में कन्वर्ट हो गया था। सो ये आइलैंड तब से, ये एरिया तब से ऑलमोस्ट अनइनहेबिटेड है, वहाँ पे कोई लोग नहीं रहते हैं, बस कुछ फिशरमैन की फैमिलीज वहाँ पे रहती हैं। अब सिग्निफिकेंस क्या है कि घोस्ट टाउन होने की वजह से ये टूरिस्ट के लिए एक फेमस स्पॉट बन चुकी है। यहाँ पे साइक्लोन्स के रूइंस को देखने के लिए, क्योंकि यहाँ पे बीच काफ़ी लंबे हैं तो बीचेस पे बहुत ज़्यादा काफ़ी टूरिस्ट अट्रैक्शन होती है। इसके अलावा ये देखिए, ये धनुषकोडी है, ये रामेश्वरम है, <clears throat> ये श्रीलंका वाला एरिया है और यहाँ पे mainly Gulf of Mannar marine national park जो है इस एरिया में लोकेटेड है। सो ये इसके बारे में है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट के बारे में। बेंगलुरु का एक स्टार्टअप है पिक्सल नाम से, इन्होंने अभी अपना थर्ड हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग वाला सैटेलाइट इसरो के पीएसएलवी व्हीकल से लॉन्च करवाया है। इससे पहले भी इन्होंने दो सैटेलाइट्स जो हैं वो लॉन्च करवाए थे, लेकिन वो उन्होंने स्पेसएक्स के फैल्कन रॉकेट से करवाए थे। स्पेसएक्स जो इलॉन मस्क वाला जो कंपनी है उसके थ्रू करवाया था। पहली बार इन्होंने इसरो की फैसिलिटी को, इसरो के पीएसएलवी को यूज़ करके अपने सैटेलाइट को ऊपर भेजा है। अब ये क्या करेगा, ये जो सैटेलाइट होता है, हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग होती है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सबसे ज़्यादा फाइन क्वालिटी की इमेजेस प्रोवाइड करता है। डिजास्टर रिलीफ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एग्रीकल्चरल मॉनिटरिंग में हेल्प करता है, एनर्जी मॉनिटरिंग में हेल्प करता है, अर्बन प्लानिंग में हेल्प करता है, क्योंकि इसमें बहुत in depth detail kind of imaging होती है। देखिए बेसिकली अगर बात करें तो स्पेस से तीन तरीके की इमेजेस कैप्चर की जा सकती हैं। रेड ग्रीन ब्लू इमेजिंग होती है, मल्टी स्पेक्ट्रल होती है और, और हाइपर स्पेक्ट्रल होती है। और इनमें से हाइपर स्पेक्ट्रल सबसे फाइन क्वालिटी की इमेजिंग होती है, सबसे ज़्यादा इन डेप्थ और डिटेल्ड इमेजिंग होती है। ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें बहुत ज़्यादा वाइड स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट को यूज़ किया जाता है और हर जो पिक्सल है, हर एक पिक्सल फोटोग्राफ का, हर एक पिक्सल में से डेटा कैप्चर किया जाता है बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ वेवलेंथ्स के तक, कि बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ वेवलेंथ्स में इसको एनालाइज किया जाता है हर पिक्सल को। एक पिक्सल है सपोज कीजिए ये, और इसको काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ वेवलेंथ्स में इसको एनालाइज किया जाता है और हर पॉसिबल इसका जो डेटा है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। और ये जो डेटा कलेक्ट होता है ये एक कंप्लीट इमेज प्रोवाइड करता है उस एरिया की, और उसके in fact material in the image उसको आइडेंटिफाई करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और बहुत इन डेप्थ स्टडी हम कर सकते हैं। हिसेज सैटेलाइट जो था ये इंडिया का पहला हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट था और मतलब एडवांस्ड अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए इसको हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था।
उसके अलावा जो इन्होंने अभी पिक्सल ने लॉन्च किया है इसका नाम आनंद है। आनंद एक हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट है जिसको बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप पिक्सल ने बनाया है। इसका 15 किलोग्राम का साइज है, 150 से ज़्यादा वेवलेंथ्स में कोई ये सस्टेन कर सकता है। ये गैसेस तक को डिटेक्ट कर सकता है। इतना एफिशिएंट है कि अगर कहीं पे मीथेन गैस लीक कर रही है उसको भी ये डिटेक्ट कर सकता है। अंडरग्राउंड कोई ऑयल्स प्रेजेंट है उसको देख सकता है। पेस्ट इन्फेस्टेशन हो गई है किसी क्रॉप के ऊपर उसको देख सकता है। किसी क्रॉप के ऊपर अर्ली स्टेज में है कोई डिजीज़ लग गई है और वो अर्ली स्टेज में है वो डिजीज़, उसको देखा जा सकता है। पिक्सल इंडिया की पहली कंपनी बन गई है जिसने एक कमर्शियल सैटेलाइट को लॉन्च किया है। अब ये सैट इन्होंने इससे पहले इन्होंने शकुंतला नाम का सैटेलाइट जो है वो स्पेसएक्स कंपनी के फैल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च करवाए थे। नेक्स्ट न्यूज आइटम है मनरेगा रिव्यू कमेटी के बारे में। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी यूनियन रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री जो है उन्होंने अभी एक कमेटी बनाई है। एमजी नरेगा जो स्कीम है, मनरेगा जो स्कीम है, उसको रिवैम्प करने के लिए कमेटी बनाई है। ये कमेटी जो है ये अमरजीत सिन्हा नाम के पर्सन के अंडर बनाई गई है और ये अमरजीत सिन्हा इससे पहले rural development secretary government of India के अंडर रहे हैं। ये कमेटी बेसिकली ये देखेगी कि कैसे मनरेगा को यूज़ किया जा सकता है कि वो एक पॉवर्टी एलिविएशन टूल की तरह हेल्प करे। उसके अलावा कि किस वजह से मनरेगा के जो पूरा ट्रेंड है वो चेंज हो रहा है, एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है और इंटर स्टेट वेरिएशंस कैसे हैं। जैसे कि अगर बात करें बिहार और यूपी में तो यहाँ पे मनरेगा को इतना अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। यहाँ पे मनरेगा पॉवर्टी एलिविएशन के लिए नहीं काम आ रही है। लेकिन वहीं अगर रिच स्टेट्स की बात करें जैसे कि केरला की, तो वहाँ पे मनरेगा एसेट क्रिएशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। सो, इतना स्टेट टू स्टेट इतनी वेरिएशंस, इतनी पैरिटी कैसे है उसको स्टडी करेगी। उसके अलावा चेंजेस सजेस्ट करेगी कि मनरेगा के गवर्नेंस जो स्ट्रक्चर है उसमें क्या-क्या चीज़ें लाई जा सकती हैं, क्या क्या चेंजेस लाई जा सकती हैं कि इसको ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सके। अब देखिए मनरेगा जो है इसने बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, इनफैक्ट स्पेशली कोविड के टाइम पे, पेंडेमिक के टाइम पे इसने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कि जो लोग लेबर माइग्रेंट्स थे जो घरों में चले गए थे वहाँ पे उनको पैसा तो चाहिए था ना खाना खाने के लिए, और रेट आपको पता है इन्फ्लेशन बहुत बढ़ गई थी, तो उसमें मनरेगा ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया और लोगों को बेसिक डिमांड को मीट करने के लिए जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की। उसके अलावा लेकिन इसका हाइंडसाइट ये है कि मनरेगा जो है ये देखिए मनरेगा बेसिकली एक स्कीम है जो अनस्किल्ड वर्कर को, लेबरर्स को काम देती है फिक्स्ड हंड्रेड डेज के लिए। अब इसमें क्या होता है कि कोई टेंजिबल एसेट क्रिएशन नहीं होती है, इसकी वजह से उसकी कोई अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन नहीं हो पाती है। बाकी ये यूपी, बिहार और केरला वाला एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया है। एमजी नरेगा एक एक्ट आया था, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act आया था 2005 में, जिसके अंडर ये स्कीम लॉन्च की गई थी। स्कीम का मेन पर्पस है कि 100 डेज का काम देना है वर्कर्स को, अनस्किल्ड वर्कर्स को हर हाउस होल्ड में से एक पर्सन को देना है जो काम लेना चाहता है। करंटली इस टाइम पे अगर बात करें तो 15.151 करोड़ लोग एक्टिवली अभी भी मनरेगा के अंडर एनरोल्ड है। नेक्स्ट न्यूज आइटम है कुटिया गोंड खोंड ट्राइब के बारे में। कुटिया खोंड ट्राइब जो है ये उड़ीसा की बेसिकली एक ट्राइब है।
खोन ट्राइब ये हिल टॉप्स में रहती हैं, वैलीज में रहती हैं, ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, पीवीटीजी ग्रुप है ये, और ये बेसिकली कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट है और कांडमल डिस्ट्रिक्ट जो है उड़ीसा की, वहाँ पे पाई जाती हैं। ये जो ट्राइब है इसकी स्पेसिफिक बात ये है कि एक बुरलांग यात्रा नाम का इनका फेस्टिवल होता है जिसमें ये मिलेट के बारे में अवेयरनेस जनरेट करते हैं, इन द सेंस कि मिलेट्स को सेलिब्रेट करते हैं। और ये ये जो ट्राइब है ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मिलेट प्रोडक्शन में रिलाई करती है। ये स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर करती है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन ये करती है ये ट्राइब। और शिफ्टिंग कल्टीवेशन के टाइम पे you know कि ये बेसिकली उगाते क्या हैं, ये माइनर मिलेट ग्रो करते हैं, जैसे कि रागी होती है, कोसाला, कांगू, ऐसी ऐसी चीज़ों को यूज़ करते हैं, इंटरक्रॉपिंग के तरीके से ये प्रोडक्शन करते हैं। अब इनका बेसिकली जो है ये आपको पता है कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन के ऊपर डिपेंड करते हैं, और लेकिन क्या है कि इनमें मिलेट का कल्चर है और इसी इनके कल्चर को रिकॉग्नाइज करने के लिए, मतलब इनके कल्चर से इंस्पायर होकर निर्माण नाम का एक एनजीओ है, ठीक है, उसने मिलेट नेटवर्क ऑफ इंडिया के साथ मिलके, मतलब मिलेट नेटवर्क ऑफ इंडिया एक मिलेट के प्रमोशन की बॉडी है हमारी गवर्नमेंट की, सो उसके साथ मिलके बुरलांग यात्रा जो इनका फेस्टिवल है उसको लार्ज स्केल पे सेलिब्रेट करने के लिए करने के लिए एक्शन लिया था, उसको लार्ज स्केल पे सेलिब्रेट करवाया था ताकि मिलेट्स का रिवाइवल हो सके। देखिए मिलेट बहुत एनर्जी रिच जो होते हैं ग्रेन्स होती हैं। अब बुरलांग यात्रा में होता क्या है, ये एक ट्रेडिशनल एनुअल फेस्टिवल है कुटिया गोंड ट्राइब का, और, और इसमें क्या करती हैं ट्राइब की जो विमेन होती हैं वो पूजा करती हैं और आपस में मिलेट के जो सीड्स होते हैं उसको एक्सचेंज करते हैं, ठीक है, सेलिब्रेशन की फॉर्म में वो एक्सचेंज करते हैं, गाने गाए जाते हैं, डांस किए जाते हैं विलेज के लेवल पे। और इससे क्या होता है कि मिलेट के बारे में, इससे क्या होगा, इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के चलते मिलेट के बारे में नॉलेज बढ़ती है, मतलब सबको उसके बारे में अवेयरनेस जनरेट होती है, बेस्ट प्रैक्टिसेस जो ये लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, सो उनके बारे में पता चलता है। और जो इंडिजिनस हेयरलूम सीड्स हैं, जो इनके अपने मतलब पुराने सीड्स हैं, जो इंडिजिनस सीड्स हैं, ठीक है, उनके उनको जो है एक्सचेंज होता है। उसके अलावा इनकी जो स्पेसिफिकली अगर ट्राइबल कम्युनिटी में बात करें तो ये इनके यंगस्टर्स को, यंगस्टर्स के पार्टिसिपेशन के लिए, उनकी शाइनेस को दूर करने के लिए, उनके इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स को यूज़ करने के लिए, कल्चरल एनरिचमेंट के लिए ये एक अच्छा फेस्टिवल माना जाता है। गवर्नमेंट ऑफ जो उड़ीसा थी उसने 2017 में मिलेट मिशन लॉन्च किया था ताकि मंदिया दिवस इसको बोला है इन्होंने, मंडिया मतलब कि मिलेट को बोला है, दिवस मतलब डे, मिलेट डे 10 नवंबर को इन्होंने सेलिब्रेट करवाना स्टार्ट किया। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर्स के बारे में। रशिया जो है वो एक दो nuclear powered ice breakers use करता है, ठीक है, न्यूक्लियर पावर से फ्यूल किए जाने वाले आइस ब्रेकर वेसल्स को यूज़ करता है ताकि सारा साल वेस्टर्न आर्टिक आर्कटिक ओशन जो है वहाँ पे ट्रेड पॉसिबल हो सके, वहाँ पे शिप्स जो है वो ट्रेड कर सकें, वो आ जा सकें। ये देखिए ये है आइस ब्रेकर्स और ये न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर्स हैं। अब रशिया जो है ओनली ऐसी कंट्री है जो बिल्ड करती है और ऑपरेट करती है ऐसे न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर्स को।
अब आइस ब्रेकर्स जो है ये मेन इनका काम क्या होता है कि ये देखिए टैंक के आगे आगे चलते हैं, मतलब आगे आगे चलते हैं, मतलब और आइस को ब्रेक करते रहते हैं ताकि टैंक हैं जो बड़े बड़े एक्सपोर्ट और सामान वाले जो टैंक हैं वो आसानी से मूव कर सकें, ठीक है। और जो नदर्न सी रूट है वो ओपन रहे। अगर नदर्न सी रूट ओपन रहेगा तो देखिए कितनी ईजिली जो रशिया है वो यूरोप के साथ या फिर इन अ सेंस कि अमेरिका के साथ या साउथ एशिया के साथ कितनी ईजिली कनेक्ट कर सकता है। अब रशिया ने एक प्रोजेक्ट किया था, प्रोजेक्ट टेट्रा टू ओ, मतलब two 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 O zero, ये प्रोजेक्ट था। इस प्रोजेक्ट के अंडर इन्होंने बोला था कि छः न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर्स ये बनाएँगे और याकुटिया को 2024 तक ये मैदान में ले आएँगे और चुकोट, चुकोटका जो है उसको 2026 तक ले आएँगे। सो ये इनका मेन बात थी। अब स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस अगर बात करें कि इंडियन ओशन की क्या है, सॉरी इसकी आर्कटिक ओशन की क्या है, देखिए क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो रहा है जिसकी वजह से आइस कैप है ना जो आर्कटिक ओशन वाली, ये मेल्ट कर रही है बहुत जल्दी से। इसके मेल्ट होने से क्या हो रहा है कि देखो बर्फ़ अगर पिघलेगी तो वो पानी बनेगी और पानी बनेगा तो उसमें जहाज़ चल सकते हैं, शिप्स चल सकती हैं, ट्रेड हो सकता है। तो उसके चलते क्या हो रहा है कि नई नई सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन बन रही है, नई नई सी लेन्स बन रही हैं जहाँ से ट्रेड हो सकता है। शॉर्टर रूट्स पता चल रहे हैं। अब शॉर्टर रूट्स बन जाएँगे तो रशिया का जो एक्सपोर्ट पोटेंशियल है वो और ज़्यादा निखर के आएगा, रशिया और एफिशिएंटली अपने लॉजिस्टिक रूट्स को यूज़ कर पाएगा। पहली बात तो रूट बन जाएँगे, दूसरी बात एक्सपोर्ट होगा, और तीसरी बात क्या है कि जो यहाँ पे शेल्फ के ऊपर बहुत ज़्यादा ऑयल और गैसेस के रिच रिसोर्सेज हैं, जैसे कि एलएनजी प्लांट भी एक है इनका यमल पेनिनसुला के ऊपर। यमन पेनिनसुला जो है ना ये यहाँ पे कारा के आसपास है, ये देखिए यहाँ पे कारा सी जो है इसके पास है। सो यहाँ पे ये क्या नाम है कि यहाँ पे इनका एक प्लांट है, तो ऐसे ऐसे और प्लांट्स भी लगाने ईजी होंगे। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के बारे में। इंडिया अभी उसने वाइस प्रेसिडेंसी जीती है इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन की। अभी इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन जो है इसकी एक जनरल मीटिंग चल रही थी सैन फ्रांसिस्को में। सो उसमें इंडिया को स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया और जो भी कंट्री स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड की चेयरमैन होती है वही कंट्री इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन की वाइस प्रेसिडेंट भी होती है। ये एक्स ऑफिशियो पोजीशन है, मतलब अगर ये है तो उसको बाय डिफॉल्ट ये मिलेगी ही मिलेगी। अब ये वाइस प्रेसिडेंट जो है, ठीक है, मतलब ये अब इंडिया देखिए वाइस प्रेसिडेंट है, ठीक है, तो इंडिया के लिए क्या फ़ायदा है कि इंडिया इलेक्ट्रोटेक्निकल कम्युनिके जो कमीशन है इसके स्टैंडर्डाइजेशन वर्क को देख सकता है, ठीक है। कैसे कि जो ये बॉडी का मेन काम क्या होता है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेट करती है सारे के सारे इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। सो इंडिया उसमें मेजर रोल प्ले कर सकता है। ये स्टैंडर्डाइज मैनेजमेंट बोर्ड जो है ये एपेक्स लेवल की गवर्नमेंट गवर्नेंस बॉडी है इंटर, इसकी इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन की। और इलेक्ट्रो इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन जो है ये एक नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, मेंबरशिप ऑर्गेनाइजेशन है और 1906 में ये लंदन में पाई गई थी। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है चाइना का इंडियन ओशन रीजनल फोरम। अब देखिए कि इंडिया ने जैसे इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन बनाई थी जिसमें उसने 22 कंट्रीज़ को बुलाया था, इसमें और दस, बाईस कंट्रीज़ हैं और 10 रीजनल डायलॉग पार्टनर्स हैं और हर साल इनके फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग करते हैं और आपस में डिस्कशंस करते हैं। अब ऐसा माना जा रहा है कि चाइना ने हमारी इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन की स्ट्रैटेजी को काउंटर करने के लिए एक इंडियन ओशन रीजनल फोरम बनाया है। चाइना ने अभी इसकी मीटिंग करवाई और इसमें 19 कंट्रीज़ ने साउथ एशिया में से पार्टिसिपेट किया, सिर्फ इंडिया उसमें नहीं था। लेकिन और ये जो मीटिंग है कुनमिंग नाम की जो सिटी है चाइना में वहाँ पे की गई। 19 कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव्स थे इंडिया को छोड़ के। ये फोरम चाइना का China international development cooperation agency ने कंडक्ट करवाया और इस फॉर्मेट के चलते चाइना ने बोला कि जो भी मरीन डिजास्टर्स होती हैं, पानी में जो भी डिजास्टर्स होती हैं, उनको कैसे प्रिवेंट करना है, अगर डिजास्टर हो गई है तो उसको कैसे मिटिगेट करना है, ठीक है, कैसे कोऑपरेट करके उसके इम्पैक्ट को कम से कम करना है। सो इसके लिए चाइना ने ये मीटिंग करवाई। और इसके अलावा चाइना ने ये भी बोला कि वो एक ब्लू इकोनॉमी का थिंक टैंक बनाएंगे। ब्लू इकोनॉमी का मतलब होता है कि आप एफिशिएंट और सस्टेनेबल वे में जब ओशन की रिसोर्सेज को यूज़ करो ताकि आपकी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और लाइवलीहुड भी क्रिएट हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और लाइवलीहुड भी हो, लेकिन साथ के साथ ओशन जो है वो सस्टेनेबल वे में यूज़ किया जाए और ओशन का नुकसान ना हो। सो उसको ब्लू इकोनॉमी बोलते हैं। इसके चलते चाइना ने बोला कि ये एक ब्लू इकोनॉमी थिंक टैंक भी बनाएंगे जिसके चलते वो blue economy think tank China को एडवाइस करेगा कि कैसे वो और ज़्यादा, अ, मतलब ओशंस को यूटिलाइज कर सकते हैं। अब ये जो न्यू चाइना लेड फॉरम है इसको एक बोला जा रहा है कि इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन का ये काउंटर मेजर है। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि ये डायनेमिक इंटरगवर्नमेंटल बॉडी है, रीजनल कोऑपरेशन के लिए बनाई गई है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसका गोल है। इंडियन ओशन रीजन में 22 मेंबर कंट्रीज हैं, 10 डायलॉग पार्टनर्स हैं और इसके अलावा इसमें काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर है जो हर पा-, हर साल जिसमें फॉरेन मिनिस्टर्स मिलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है P S L V C fifty four के बारे में। P S L V C fifty four ने अभी बहुत सारे सैटेलाइट्स को अलग-अलग, मतलब दो अलग सन सिंक्रोनस ऑर्बिटल्स में प्लेस किया है। अब P S L V C fifty four जो है ये इंडिया का मतलब काइंड ऑफ लॉन्गेस्ट मिशन है। इसने अभी 9 सैटेलाइट्स को प्लेस किया है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट्स में और उसमें से एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 6 भी है। फर्स्ट टाइम इसरो ने दो अलग-अलग ऑर्बिट में, मतलब दो अलग-अलग ऑर्बिट थ्रस्टर्स यूज़ किए, दो अलग क्यों यूज़ किए ताकि एक एक ऑर्बिट में डालेगा सैटेलाइट्स को, दूसरा दूसरे में डालेगा। इसने 7 कमर्शियल सैटेलाइट्स डाले हैं, जैसे कि एस्ट्रोकास्ट 1 टू 4 यूएस से, थाईबोल्ट 1 एंड 2 किया है, उसके अलावा आनंद सैटेलाइट जो पिक्सल कंपनी वाला था, सो ये इन्होंने लॉन्च किया है। उसके अलावा इंडिया भूटान का एक नैनो सैटेलाइट है जो इसरो ने भूटान के साइंटिस्ट के साथ मिलकर उनके लिए बनाया है, नैनो सैटेलाइट 2, और ये एक जॉइंट कोलैबोरेशन है इंडियन और भूटान के साइंटिस्ट के बीच में। और ये जो है I N S two B इसके चलते हाई रेजोल्यूशन इमेजेस प्रोवाइड करेगा यह सैटेलाइट भूटान को, ताकि भूटान अपनी रिसोर्सेज को अच्छे से मैनेज कर पाए। उसके अलावा ओशन सैट थ्री हमने लॉन्च किया, ठीक है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट सिक्स का ये पार्ट है, मतलब ये सिक्स इसको बोल रहे हैं, ये थर्ड जनरेशन सैटेलाइट है, सैटेलाइट है ओशन सैट सीरीज़ का, मतलब तीसरा सैटेलाइट है ओशन सैट सीरीज़ का। और ये काइंड ऑफ मतलब एक कॉन्टिन्यूटी प्रोवाइड करता है। इससे पहले ओशन सैट टू भेजा गया था, ठीक है, उसके बाद ये है। अब ये क्या करेगा कि सी सरफेस टेम्परेचर को एनालाइज करेगा, विंड का डेटे को यूज़ करेगा, ओशनोग्राफी की स्टडी करेगा, क्लाइमेट और मटीरियोलॉजिकल अलग-अलग इसकी काइंड ऑफ एप्लीकेशंस हैं। सो सो फार इंडिया ने मतलब, अ, बहुत सारे ओशन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट्स जो हैं वो भेज दिए हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है सेक्रेड ग्रुप्स के बारे में। देखिए सेक्रेड ग्रुप्स पहली बात तो होते क्या है, ये एक लैंड का, फॉरेस्ट में एक लैंड का स्ट्रेच होता है जिसको उसके आसपास रहने वाली जो कम्युनिटीज़ हैं वो उसको पवित्र मानती हैं और उसकी पूजा करती हैं और किसी लोगों को उसमें एंटर करने को नहीं देती। अब इनकी जो सैंक्टिटी होती है, मतलब इनकी जो पवित्रता होती है ना, वो अलग-अलग डिग्री की होती है। कुछ लोग तो कहते हैं कि इनमें एंटर ही नहीं, कुछ मतलब कंट्री, कंट्री कुछ हिस्सों में ऐसा माना जाता है कि इसको एंटर ही नहीं करना चाहिए, मतलब इसमें चाहे अगर कोई पेड़ है, ठीक है, उसके ऊपर कोई फल लगा है या पत्ता है, अगर वो गिर गया है तो आप उसको भी नहीं उठा सकते हो, ठीक है, आप उसको भी टच नहीं कर सकते हो, ठीक है, गिरे हुए पत्ते को भी। तो इतने हाई लेवल ऑफ सेंसिटिविटी है। और दूसरे में क्या होता है कि अगर मान लो कोई पेड़ है, उसके ऊपर कोई फल लगे हुए हैं, तो आप एटलीस्ट उसके ऊपर लगे हुए फलों को तो उतार सकते हो, मतलब सॉरी उतार ऊपर वालों को नहीं उतार सकते, नीचे जो गिर गए हैं आप उनको उठा सकते हो। सो इतना लेवल ऑफ डिफरेंसेस हैं अलग अलग। और इंडिया में बहुत सारे मतलब काइंड ऑफ ये अलग अलग you know sacred groups है। अभी तमिलनाडु का जो Hindu religious and charitable endowments है डिपार्टमेंट है, अब ये पंद्रह सौ टेंपल को एडमिनिस्टर करता है नदर्न एरिड रीजन में। इसने बोला है कि हमें सेक्रेड ग्रूव्स को रिक्रिएट करने की रिक्वायरमेंट है ताकि हम फॉरेस्ट के पैचेस को प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। अब सेक्रेड ग्रूव तो मैंने आपको बता दिया कि नेचुरल वेजिटेशन का एरिया जिसको लोग पवित्र मानते हैं, उनको अपने लोकल डिटीज़ का स्थान लगता है कि वहाँ पे पेड़ों की भी आत्माएँ होती हैं, वो पवित्र आत्माएँ होती हैं, तो इसलिए वो किसी को जाने नहीं देते हैं वहाँ पे। लोकल कम्युनिटीज़ इसको प्रोटेक्ट करती हैं क्योंकि उनके रिलीजियस बिलीफ्स अटैच्ड होते हैं। और बाकी मैंने आपको बता दी कि कुछ सेट इतने भी एरिया इतने भी ज़्यादा उनको पवित्र माना जाता है कि वहाँ पे गिरे हुए फल भी कोई उठा नहीं सकता। और ये पूरे इंडिया में है, बानवे नाइन्टी टू हैं जम्मू एंड कश्मीर में, देखिए हिमाचल में कितने हैं, अलग-अलग जगहों पे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ सेक्रेड ग्रूव जो है वो वेस्टर्न घाट्स में है। देखिए महाराष्ट्र में, कर्नाटका में, केरला में, सो यहाँ पे सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ सेक्रेड ग्रूव्स हैं। अब सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए सिग्निफिकेंस क्या है कि अगर इतने अच्छे से कोई फॉरेस्ट को कंजर्व करके रख रहा है तो उसमें दौरा ही क्या है, ठीक है, उसमें बुरा ही क्या है। सो वेजिटेशन कवर जो है, मतलब अब जो इनिशिएटिव लिया गया है उसके चलते और क्या होगा कि वेजिटेशन कवर जो है सेक्रेड ग्रूव्स का वो इम्प्रूव होगा, सॉइल की स्टेबिलिटी बढ़ाई जाएगी और सॉइल इरोजन कम किया जाएगा। उसके अलावा फ्लोरल और फॉनल डाइवर्सिटी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, जिसको लोकल कम्युनिटीज़ कंजर्व करके रखती हैं सस्टेनेबल मैनर में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ग्रूव्स ऑफ्टन जो है वो पोंड या स्ट्रीम के साथ जुड़े होते हैं। मान लो ये फॉरेस्ट का एरिया है, इसके आसपास कोई नदी या झरना कुछ ना कुछ होता है, तो उसकी प्रेजेंस की वजह से क्या होता है कि वहाँ पे जो ग्राउंड वाटर की सोर्सेज हैं, मतलब जो ग्राउंड वाटर के एक्वीफर्स, मतलब जो ग्राउंड वाटर का नीचे बड़ा टैंक या सोर्स होती है ना, उसको एक्वीफर बोलते हैं। सो वो एक्वीफर जो होते हैं उनका टाइम टू टाइम रिचार्ज होता रहता है। अब थ्रेट क्या है इस आने वाले सिस्टम से? सो ट्रेडिशनल बिलीफ सिस्टम अगर मतलब उसको कंट्रोल करेगा, जो आपका टेम्पल ट्रस्ट है वो उसको अगर कंट्रोल करेगा तो ट्रेडिशनल बिलीफ सिस्टम जो है वो चेंज होगा थोड़ा सा। प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ वर्शिप से अब इसको फॉर्मल टेम्पल वर्शिप में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। धीरे धीरे वहाँ पे अर्बनाइजेशन बढ़ जाएगी और डेवलपमेंट इंटरवेंशन होने लग जाएगी। वहाँ पे वीड्स और कमर्शियल फॉरेस्ट्री वगैरह स्टार्ट हो सकती है, लाइव स्टॉक ग्रेजिंग और फ्यूल वुड कलेक्शन वगैरह इंक्रीज हो सकती है, और ये हो भी रही हैं अभी इस टाइम पे चीज़ें। सो एक नुकसान है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ब्लू बगिंग के बारे में। अभी देखिए ब्लू बगिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ब्लू बगिंग एक बगिंग से नाम पता चल रहा है कि वायरस का अटैक, ठीक है, काइंड ऑफ you know कि uh, आपके डेटा को एक्सट्रैक्ट करने के लिए कोई अटैक हुआ है। ब्लू बगिंग एक ऐसा मतलब एक ऐसा काइंड ऑफ सिस्टम है, एक ऐसा हैकिंग का तरीका है जिसमें जो हैकर है वो आपके ब्लूटूथ के कनेक्शन से कनेक्ट करता है, ठीक है, ब्लूटूथ के कनेक्शन से कलेक्ट कनेक्ट करता है। कैसे कि अगर किसी पर्सन के पास कोई डिवाइस है, चाहे वो मोबाइल फ़ोन है, चाहे वो you know कि आपका लैपटॉप है, ठीक है, या फिर वो आपके ईयरफोन्स हैं जो ब्लूटूथ से कनेक्ट होते हैं, तो ऐसी कोई भी अगर आपके पास डिवाइस है जिसका ब्लूटूथ ऑन हो सकता है तो हैकर उसके साथ अपने वायरस को अटैच कर सकता है, मालवेयर को अटैच कर सकता है, जिसके चलते एक बार अगर आपका जो सिस्टम है वो पेयर हो गया ब्लूटूथ, आपका ब्लूटूथ उस हैकर के मतलब उस हैकर के मालवेयर के साथ पेयर हो गया, तो उसके बाद वो हैकर आपके सारी की सारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को चुरा सकता है, आपके कॉन्टैक्ट्स को चेंज कर सकता है, आपकी सारी कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकता है, आपके मैसेजेस को पढ़ सकता है, हर चीज़ हो सकती है। सो ब्लू बगिंग जो है हैकिंग का एक तरीका है जिसमें हैकर डिवाइस को एक्सेस करता है ब्लूटूथ कनेक्शन के ज़रिए, और एक बार फ़ोन में अगर ब्लू बग ने हैक कर लिया तो उसके बाद कॉल्स को पढ़े, सुनेगा, रिकॉर्ड करेगा, हर चीज़ मतलब ईजिली हो सकती है इसमें। अब इसमें तरीका क्या है, ब्लूटूथ एक बार भी ऑन हो गया आपका तो ब्लूटूथ ऑन होने के बाद पेयर कर लेता है ये, ठीक है, मेनली आपका ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, ठीक है, और ब्लूटूथ डिस्कवरेबल मोड में है उसके उसी टाइम पे ये आपके साथ अटैच हो सकता है। और लेकिन एक बार अगर कनेक्शन हो गया तो फिर जब आपका बंद भी है चाहे ब्लूटूथ तो वो अपना काम करता रहेगा, ठीक है। सो ये क्या करता है कि मालवेयर इंस्टॉल कर देता है और जो अनऑथराइज एक्सेस देता है बाहर के लोगों को इसकी। सो ये था इसके बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है यूनेस्को के एशिया पैसिफिक अवार्ड्स के बारे में। अभी क्या है कि यूनेस्को ने अपने एशिया पैसिफिक अवार्ड्स दिए हैं। ये अवार्ड्स दिए जाते हैं उन ऑर्गेनाइजेशन या उन जगहों को, उन संस्थाओं को जो काफ़ी अच्छे तरीके से कल्चरल हेरिटेज को कंजर्व कर रही हैं, कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए दिए जाते हैं ये।
और ये 2000 साल से दिए जा रहे हैं और ये हर साल दिए जाते हैं। ये उन लोगों के एफर्ट्स को, उन प्राइवेट इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशंस के एफर्ट को रिकॉग्नाइज करती हैं जिन्होंने किसी हेरिटेज साइट को रिस्टोर करने के लिए, कंजर्वे कंजर्व करने के लिए, ट्रांसफॉर्म करने के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। 2022 में, ठीक है, तेरह प्रोजेक्ट चूज किए गए थे छह कंट्रीज में से, जिसमें चार इंडिया के भी आए हैं। अब छत्रपति शिवा शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय म्यूजियम मुंबई में जो है ये इसको अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस दिया है क्योंकि बहुत अच्छे से इसको कंजर्व किया गया। स्टीपवेल है जो गोलकोंडा फोर्ट में, गोलकोंडा फोर्ट है एक हैदराबाद में, उसमें उस गोलकोंडा फोर्ट में क्या चीज़ है कि एक ना मतलब मान लो ये फोर्ट है <clears throat> फोर्ट है, फोर्ट के नीचे ना सीढ़ियाँ उतरते हैं, सीढ़ियों को उतरने के बाद एक बौली जैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसमें पानी जैसा कुछ है, सो उसको अवार्ड ऑफ डिस्टिंक्शन दिया है। दमनकोंडा फोर्ट तेलंगाना में है, बाइकुला स्टेशन मुंबई में है, इनको अवार्ड ऑफ मेरिट दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज आइटम है एम्बिशन ऑन मेल्टिंग आइस के ऊपर। कोप की मीटिंग ट्वेंटी सेवन्थ वाली जो थी उसमें 18 कंट्रीज ने मिलकर एक ग्रुप बनाया है, एक ग्रुप बनाया है जो कि स्पेशल अटेंशन प्रोवाइड करेगा क्रायोस्फीयर में, जो मतलब इन अ सेंस की अटेंशन प्रोवाइड करेगा इस फैक्ट को कि हमारा क्रायोस्फीयर जो है, जो हमारी बर्फ़ की जो परत है, जो बर्फ़ वाला एरिया है जो हमारे ग्लोब का, वो बहुत ज़्यादा फास्ट तरीके से मेल्ट हो रहा है। अब बर्फ़ मेल्ट होगी तो उससे क्या बनेगा, वाटर बनेगा, और वाटर कहाँ जाएगा, ओशंस में जाएगा, रिवर्स में जाएगा, तो जिसके चलते सी का लेवल जो है वो राइज हो जाएगा। सी के लेवल राइज होने से क्या होगा कि धीरे धीरे हमारी जो बिल्डिंग्स हैं या सिटीज़ हैं वो उसमें डूबने लगेंगी, क्लाइमेट चेंज होगा और साथ के साथ बहुत सारे नेचुरल डिजास्टर्स आने लगेंगे। सो, अब कोप 27 की मीटिंग में 18 गवर्नमेंट्स ने मिलके एक ऐसा बॉडी बनाने की, ऐसा स्ट्रक्चर हाई लेवल ग्रुप बनाने की बात की है कि हम एक एम्बिशन बनाएंगे कि मेल्टिंग आइस को और सी लेवल को हमने कम करना है जितनी जल्दी हो सके, ठीक है, और ये उन्होंने बात किया है। अब इसमें ऑब्जर्वेशन क्या है कि देखिए क्रायोस्फीयर का होता क्यों है, मेल्ट क्यों करता है क्रायोस्फीयर, क्लाइमेट चेंज की वजह से, और ये ग्लोब के लिए बहुत बड़ा थ्रेट है, ठीक है। और मतलब you know कि स्पेशली जो मतलब you know mountain और पोलर कंट्रीज हैं उनके लिए you know कि इम्पैक्ट मतलब सिर्फ वहाँ तक रिस्ट्रिक्ट नहीं रहेगा, माउंटेन और पोलर कंट्रीज तक सिर्फ नुकसान नहीं रहेगा, ये नुकसान पूरे वर्ल्ड में जाएगा। अभी अगर देखिए, अगर सी का लेवल बहुत ज़्यादा राइज कर जाता है तो हमारी मुंबई को बहुत खतरा है, वहाँ का सी सरफेस जो है वो नीचे आ जाएगा, ठीक है, वो सी सरफेस जो है वो पानी के नीचे चला जाएगा, लैंड का सरफेस सॉरी। सो ये डिक्लेरेशन अभी साइन की गई है। So A M I group signed ambition on melting ice declaration at twenty seventh conference of party की जो मीटिंग हो रही है U N F triple C की, इजिप्ट के अर, शर्म अल शेख नाम की जगह पे, सो वहाँ पे ये बात की गई है। और मेल्टिंग क्रायोस्फीयर से थर्मल एक्सपेंशन होगी सी वाटर की, और ग्लोबल वार्मिंग से ये चीज़ और ज़्यादा बढ़ेगी और जिसके चलते सी लेवल का राइज होगा। मैंने बाकी आपको पूरी क्रोनोलॉजी बता दी है। अब क्रायोस्फीयर बेसिकली क्या है, देखिए क्रायोस्फीयर किसको बोलते हैं, किसी भी तरीके की कोई स्नो है ठीक है, किसी भी वर्ल्ड के किसी भी हिस्से में जहाँ पे बर्फ़ जमती है, स्नो है, चाहे वो सीजनल है चाहे वो ऑल द ईयर है, बस बर्फ़ होनी चाहिए, बस हमें इतने तक मतलब है। ठीक है, बर्फ़ होनी चाहिए, चाहे वो आइस शेल्फ की फॉर्म में हो, चाहे वो सी आइस की फॉर्म में हो, चाहे वो परमाफ्रोस्ट मतलब जब ज़मीनी ग्राउंड मतलब ग्राउंड फ्रोज हो जाता है जब वैसा हो, चाहे ग्लेशियर्स हो, चाहे आइस की शीट्स हो, किसी भी तरीके की बर्फ़ जो है वो परमाफ्रोस्ट है। ठीक है, अब क्लाइमेट चेंज होने की वजह से ये क्रायोस्फीयर जो है ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से ये पिघल रही है और मतलब यू नो कि इतने ज़्यादा नुकसान कर रही है। So this is it from me for today's current affairs and I hope you people like it. So please share it with your friends, और इसका pdf would be uploaded into the telegram channel, so you people can access it from there. Thank you so much.